नमस्कार, आप देख रहे हैं India Public Khabar और मैं हूं अर्जिता। यूपी में इस वक्त Phone Tapping का मामला गरमाया हुआ है। यूपी के पूर्व सीएम अखिलेश यादव ने दावा किया था कि यूपी सरकार उनके फोन टैप करती है और योगी जी बातचीत को सुनते हैं। वहीं अब कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी ने भी सरकार पर आरोप लगाते हुए कहा है कि उनके बच्चों के इंस्टाग्राम अकाउंट तक हैक कर लिए गए हैं। उन्होंने यूपी सरकार पर बरसते हुए पूछा कि सरकार के पास क्या कोई और काम नहीं है। दरअसल कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी ने सरकार पर बेहद गंभीर आरोप लगाते हुए कहा है कि उनके बच्चों का इंस्टाग्राम अकाउंट तक हैक किया जा रहा है। कांग्रेस महासचिव से अब राजनीतिक विरोधियों के घर आयकर विभाग की छापेमारी और अवैध Phone Tapping के मामलों पर जब सवाल पूछा गया तो उन्होंने ये आरोप लगाए। प्रियंका ने कहा कि सरकार उनके बच्चों को सोशल मीडिया पर निशाना बना रही है। उन्होंने कहा कि मेरे बच्चों के इंस्टाग्राम अकाउंट तक हैक किए जा रहे हैं, क्या उनके पास कोई और काम नहीं है?
टैपिंग छोड़िए, Phone Tapping छोड़िए, मेरे बच्चों के इंस्टाग्राम के अकाउंट्स भी हैक कर रहे हैं। तो सरकार के पास और कुछ काम नहीं है क्या? सरकार के पास और कुछ काम नहीं है, बताइए।
इसके आगे प्रियंका ने चुनाव के पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा महिलाओं से संपर्क साधने के प्रयास को लेकर भी हमला बोला। प्रियंका ने सवाल किया कि पीएम मोदी ने महिलाओं को लेकर पहले क्यों घोषणाएं नहीं की? उन्होंने पिछले पांच सालों में ये ऐलान क्यों नहीं किया? लड़की हूं लड़ सकती हूं के हमारे नारे के साथ महिलाएं अब जागरूक हो गई हैं।
मुझे ये कहना है, उत्तर प्रदेश की महिलाओं, मैंने आपसे क्या कहा था? अपनी शक्ति को पहचानो। आज आपकी शक्ति के सामने इस देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी झुक रहे हैं, समझ गए हैं कि महिला खड़ी हो रही है। पांच सालों से, पांच सालों से क्यों नहीं की ये घोषणाएं, आज क्यों कर रहे हैं चुनाव से पहले? क्योंकि महिला जागरूक हो गई है, महिला उठ गई है। हमने ladki hu lad sakti hu का नारा दिया, महिला उठ गई है, जाग गई है, कह रही है मेरा हक दो। इसीलिए आज नरेंद्र मोदी जी को भी झुकना पड़ा। मैं बहुत खुश हूँ।
बता दें कि प्रियंका गांधी की 18 साल की बेटी मिराया वाड्रा और 20 साल का बेटा rehan vadra है। गौरतलब है कि यूपी चुनाव जैसे जैसे नजदीक आ रहे हैं, वैसे वैसे सियासी पारा बढ़ता जा रहा है। इन सबके बीच प्रियंका गांधी इन दिनों यूपी में बेहद सक्रिय हैं। उत्तर प्रदेश प्रभारी के तौर पर प्रियंका गांधी पर देश के सबसे बड़े राज्य में पार्टी के प्रदर्शन को सुधारने की बड़ी जिम्मेदारी है। हालिया विधानसभा या लोकसभा चुनाव में पार्टी का प्रदर्शन बेहद निराशाजनक रहा है। ऐसे में कांग्रेस प्रियंका के करिश्मे पर निर्भर कर रही है। इस खबर में फिलहाल इतना ही। देश और दुनिया की बाकी तमाम बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें India Public Khabar के यूट्यूब चैनल को। वीडियो को लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें।